आज हम आपको अपनी से स्पेशल लिपोर्ट में यही बताने की कोशिश करेंगे कि आखर अक्सर आपने देखा होगा कि लोगों के दांतों से उसके स्वभाब का पूरा पता लगाया जा सकता है कई बार ऐसा भी होता है कि हमारे दांतों से बीच का गैप या यूँ कहें कि दूसरे के उपर चड़ते हुए दांत या फिर दांतों के पीला पन और सफेद पन से भी पूरे भवश्य का और स्वभाब का पता लगाया जा सकता है इस बात का जिक्र समुद्रिक शास्त्र करता है और इसमें दांतों से जुड़े व्यक्ति के स्वभाब के बारे में जाना जा सकता है तो आज हम आपको बताते हैं अपनी इस रिपोर्ट में कि आखर दांतों से जुड़े व्यक्ति के स्वभाब क्या कहते हैं आपको उतारे हैं जिन लोगों के दान्तों के बीच थोड़ा गैप होता है या जिनके दान्त थोड़े दूर दूर होते हैं इस तरहे के लोग दूसरों के पैसे पर एश करने वाले हो सकते हैं जिहां जिन लोगों के दाटों के बीच गैप होता है वो दूसरों की संपत्ती पर ही एश करते हुए नजर आते हैं वहीं जिन लोगों के दाट थोड़े बाहर की और निकले हुए होते हैं वो काफी ज़ादा बातुनी होते हैं तक सर आपने देखा होगा कि बहुत से लोगों के दाट बाहर होते हैं तो ऐसे लोग अपनी बात मनमाने में भी काफी जादा माहिर होते हैं और वो बातों ने भी बहुत जादा होते हैं आपको उता दें सीधे और सपाट दात वाले लोग धन्वान होते हैं और इन्हें दिखावा करना पसंद होता है ऐसे लोग खुद का बिजनिस करना जादा पसंद करते हैं और व्यवपार में अपने आपको अवल दर्जी पर अपनी आमद भी दर्ज कराते हैं वहीं सफेद और संदर दात वाले लोग भागशाली माने जाते हैं ये लोग किसी पर भी आसानी से भरोसा कर लेते हैं वहीं छोटे छोटे दात वाले लोग अकलमन और भरोसे मन्द होते हैं जिनके छोटे दात होते हैं ऐसे लोग काफी ज़्यादा दिमाग वाले होते हैं और इन पर भ बहुत पशंद होता है वहीं तेड़े मेड़े दात वाले लोग जीवन भर संगर्श करते हैं ऐसे लोगों पर विशवास करना भी बहुत जादा मुश्किल हो जाता है जिनके दा तोड़े तेड़े मेड़े हो उन पर आपको आंख बंद करके बिल्कुल भी विश्वास नहीं करना है वहीं दात के उपर दात वाले लोगों का दामपत जीवन खुश हाल रहता है हमेशा ऐसे लोग व्यवाहिक जीवन में खुश्य अपराप करते हैं और इनके दोनों की बीच संभंध काफी अच्छे रहते हैं नेक्स्ट नाइम वक्तिसागर से आकाश की रपॉर्ट